राम लीला के मंचन में लक्षमन जी ने सुप्नर्खा की नाककाटि सुभाश नगर राम लीला सभाद्वारा राम लीला का हुआ आयोजन भरत आग्मन। खुबर। चितरकूट में भरत मिलाप। राम प्रतिज्या सुप्नर्खा की नाकशेदन। खर्दूशंद्रिश्रा वह का मंचन किया गया जिसमें भरत जी जवयोध्या वापिस आते हैं तो उन्हें पता लगता है कि किस प्रकार करकाईमा की आग्या पालन करते हुए रामचंद्र जी माता सीता और भाई लक्षमन के साथ 14 बरस की लंबे बनवास को चले गये हैं जि पर इतनी दलबल सेना को आते देकर निशद्राज जी राम जी को इसकी सूचना देते हैं कि भरत लाल दलबल सहित आते हैं इस और इस पर लक्षमन जी ये सोच कर क्रोधित होने लगते हैं कि कहीं भरत हमें यहां अकेला समझ के युद्धि करने को तो नहीं आ रहे हैं इस पर राम जी लक्षमन जी को समझाते हैं कि भरत जैसा सुशिल भाई हर जगा ना पाया जाता है और ये भी समझाते हैं कि भरत कभी ऐसा कर ही नहीं सकता जैसा कि लक्षमन जी सोच रहे हैं भरत जी जब राम चंद्राजी के पास आते हैं तो उन्हें मनाने और वापस आयो अभ्याद चलने के लिए बहुत आग्रह करते हैं और मा के द्वारा दी गई आग्या के लिए पश्चाताप करते हुए विलाप करते हैं पर प्रभुर्श्रीमान राम कहते हैं कि जो एक बार कुछ निश्चय कर फिर उस निश्चय से तलता है उसका तलना चंद चलता है चलाने को तयार होते हैं तथा रामचंद्र जी के बिना बहुत ही उदास मन से आयोध्या वापिस आ जाते हैं उधरपन शिवत्ती में सुपनार्खा जब राम लक्षमन जी को देखती है तो उनसे विवाह करने का प्रस्तावर रखती हैं इस पर श्रीमान रामचंद्र जी को कहते हैं कि हम कमणवारे नहीं विवाहित है और अपनी को छोड़न्य सब को माता और बहन समझते हैं इस पर श्रीमान ड़क्र रोखती हैं और युद्धी के दौरान राम चंद्र जी खर दूशन और त्रिशला का वत करने। आपनला लग जाएं गारेगी जा करने। और जाम है मार। य॥िधी एठीन टूशन का वाजी बिडि़ा एक भाद में आप मुद्धी आपको दूशन का वाले आपको वादा हूं! झाल